सबसे पहले तो thank you so much ma'am news hundred में आप आए और आपने इतनी सारी फिल्म्स की है, ऐसे दबंग थ्री है, गुलमकई है, तो मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि बचपन से लेके अब तक आपका जो फिल्म लाइन का सफ़र है वो किस तरह से रहा है?
How are you guys? मैं जुड़ी हूँ लीना कपूर, ये आपका चैनल न्यूज़ हंड्रेड के साथ, और बहुत अच्छा लगा मुझे न्यूज़ हंड्रेड के साथ में ये इंटरव्यू देते हुए। मेरी लाइफ की जर्नी में जब मैं आठ साल की थी तो मैंने बुगी वुगी एक शो आता था सोनी पर, मैं उसकी विनर रह चुकी हूँ। और दिल्ली में मैंने बहुत सारे मॉडलिंग, कैटलॉग, रैम शोज़ की जज बन चुकी हूँ मैं, और बहुत अच्छा मेरा सफ़र रहा। और सफ़र में चलते चलते मिस पंजाब बनी, मिस दिल्ली बनी, बहुत काम किया। और काम करते करते मैं पहुँच गई बॉम्बे, सपनों की नगरी में। और यहाँ पर बस स्ट्रगल शुरू किया। एक पिक्चर की मदमस्त बरखा, एस ओ एस, गुल मक्कई, दबंग थ्री, वजह तुम हो, वजह तुम में गाना भी किया, माही वे, आ, जो फर्स्ट उसका मलाइका अरोड़ा जी ने किया था, सेकंड मैंने किया जरीन खान के साथ। और बहुत अच्छा सफ़र रहा मेरा, काफ़ी सारी मैंने ऐड किए, आइटम सॉन्ग किए। मेरी जर्नी फंटास्टिक रही और अभी भी मैं काम कर रही हूँ और इंशाल्लाह बाद में मैं और अच्छा अच्छा काम करती रहूँ।
जब सीनियर आर्टिस्ट के साथ आप काम करते थे तो किस तरह से आपका मतलब क्या सोचते थे कि इनके साथ आज मैं काम करके आपको किस तरह से फील होता था और क्या-क्या आप उनसे सीखते थे?
आ, जी मैंने आ, सलमान से बहुत कुछ सीखा है। ऑफ कोर्स वो मेरे से काफ़ी सीनियर आर्टिस्ट हैं, तो उनके साथ काम जब मैं कर रही थी दबंग थ्री इंदौर में, तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा, काफ़ी चीज़ें सीखने को मिली। थोड़ी बहुत नर्वस थी क्योंकि फ़र्स्ट टाइम मैं इतने बड़े स्टार के साथ काम कर रही हूँ। काफ़ी अच्छा रहा सफ़र। मतलब एक आर्टिस्ट है वो कर लेता है, थोड़ा नर्वस होता है बट हम लोग काम कर लेते हैं।
जब आप दिल्ली से मुंबई आए थे तो फैमिली में कुछ ऐसी प्रॉब्लम आई होगी आपके सामने, मतलब किस तरह का फैमिली सपोर्ट रहा है, क्या बोलते थे पेरेंट्स आपके?
एक्चुअली जब मैं बहुत छोटी थी I lost my father, और जब मैं बॉम्बे आई तो मॉम थी बट उनको ये लाइन बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। तो कहते हैं ना, जब आप यहाँ पे आके खुद को प्रूफ करते रहते हो कि नहीं मैं सच में बॉम्बे आई हूँ तो मैं ऐश करने नहीं आई हूँ, I will do that works and I focus on my work, I am came here because of I am proof myself. So जब मैं यहाँ आई तो मैंने उनको बहुत समझाया, बट फैमिली जो मेरा ख़ानदान जो है कपूर ख़ानदान है तो इंडस्ट्री से, पर फैमिली में, मेरी फैमिली में बिल्कुल अलाउड नहीं था। काफ़ी टाइम लगा उनको समझाने में। जब मेरी मूवी आई बरखा, तब उनको लगा कि नहीं उनकी बेटी कुछ कर रही है।
अच्छा, बरखा आपकी फर्स्ट मूवी थी या इससे पहले भी आपने काम किया था? मतलब काम तो आपने काफ़ी किया है, पहला मतलब जो पहला आपको ब्रेक मिला मिला था तो उस उसके बारे में कुछ बताइए आप।
हाँ हाँ। मेरा पहला ब्रेक था, मेरा एक साउथ की मलयालम मूवी थी, उसमें मैंने आइटम सॉन्ग किया था, that is my first break. उसके बाद मैंने एक एस ओ एस किया पार्ट थ्री। उसके बाद मेरी मस्त मस्त बरखा थी जो सुपर डुपर हिट हुई थी। तो जस्ट मैं उनको उस मूवी को ज़्यादा अपना वो मानती हूँ, but it's not my first movie.
अच्छा, अभी जो आपने दबंग थ्री में काम किया था उसके बाद भी आपके काफ़ी प्रोजेक्ट आपके मार्केट में आए, तो जो आपके चाहने वाले हैं या इस टाइम जो न्यूज़ हंड्रेड के दर्शक आपको देख रहे हैं उनसे आप क्या कहना चाहते हो?
हाँ।
कोई ऐसा एक्सपीरियंस है जो आप उनसे शेयर करना चाहते हो?
<laughs> जी, एक्सपीरियंस यही है कि हमारी एक इंडस्ट्री काफ़ी खूबसूरत है और जो दर्शक हमें देख रहे हैं, हमारी इंडस्ट्री चाहती तो बहुत है, इस कहते हैं ना पर्दे के ऊपर हर कोई चाहता है, ये इंडस्ट्री में हर कोई सलमान खान बनना चाहता है, हर कोई कैटरीना बनना चाहता है, पर इस इंडस्ट्री में जब आप कदम रखते हो और जो स्ट्रगल करके आप बनते हो उसकी लाइफ का मज़ा अलग होता है। और जो ऑडियंस, काफ़ी मैंने लोगों को देखा है, जैसे मैं, मेरी family, I am belong to Delhi, तो उन लोगों की सोच है कि अरे इंडस्ट्री में गई हो वहाँ पे ऐसा होता होगा, एक्सप्लॉइड होगा, ये होगा होगा, ऐसा कुछ नहीं है। अगर if you have a talent, अगर आपके अंदर टैलेंट है तो आप प्रूफ कर सकते हो। हमारी इंडस्ट्री उतनी ही खूबसूरत है जितनी पर्दे पर दिखती है।
अच्छा, इंडस्ट्री में काफ़ी सारे ऐसे आर्टिस्ट हैं जो स्ट्रगलर हैं और काम भी कर रहे हैं, कुछ ऐसे भी हैं, कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनको काम नहीं मिल रहा है।
हम्म।
तो जैसे कि आप इतने सारे काम करते हो तो कुछ ऐसे आर्टिस्ट होते हैं जो सोचते हैं कि यार फर्स्ट ब्रेक हमें कब मिलेगा, हम कब स्क्रीन पे दिखेंगे, तो उनको आप क्या कहना चाहते हो, किस तरह से वो अपने आप को मेंटेन कर सकते हैं, मतलब किस तरह से वो आगे काम कर सकते हैं, क्या-क्या उनको करना, करना चाहिए, क्योंकि सीनियर लोगों से हमेशा सीखा जाता है, तो आप उनको क्या सिखाना चाहते हो?
मैं यही सिखाऊंगी कि हार कभी नहीं माननी चाहिए। हार मानोगे तो कभी आगे नहीं बढ़ पाओगे। अपने आप को फिट रखो, ट्राई करते रहो, करते रहो। सौ बार फेल होगे, दो सौ बार होंगे, पर एक बार तो पास होंगे। ऑडिशन देते रहो, मीटिंग करते रहो, कभी हार मत मानो। हाँ, मैं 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 भी खूब बहुत जगह पे रिजेक्ट हुई हूँ। ऐसी जगह पर, मतलब मैंने कभी ऑडिशन तो नहीं दिया, टच वुड, उसमें मैं लकी रही, पर मेरा ऐसा है कि मेरे पास आज तीन से चार पिक्चर हैं मेरी बड़ी, मेरे पास एग्रीमेंट हो गया है, एडवांस आ गया है और शूटिंग पे कोई और हीरोइन होती है। तो मेरे साथ ऐसा भी हुआ है। I was sure कि एग्रीमेंट मेरे साथ और मैं खुद को मेंटेन वैसे कर रही हूँ कि आप वेट बढ़ा लो मैडम, आपका ये करेक्टर है ऐसा ऐसा, और मैंने वेट बढ़ा लिया। I just waiting my shoot कि कब मेरी शूट होती है, पर शूट पे कोई और लड़की जा रही है। तो I am facing lots of thing, but मैं ये कहूँगी कि हार नहीं माननी चाहिए, लड़ते रहो, एक दिन तो जीतोगे।
न्यूज़ हंड्रेड के माध्यम से जो आपके फैंस हैं, जो इस टाइम आपको देख रहे हैं, आपको सुन रहे हैं, आपकी बातों को एक्सेप्ट भी कर रहे हैं, तो उनके लिए जो आने वाले आपके प्रोजेक्ट हैं, क्या कहना चाहते हो आप अपने फैंस के लिए?
हम्म हम्म। आ, आने वाले प्रोजेक्ट्स में मैं हॉलीवुड मूवीज़ कर रही हूँ तो वहाँ दिखूँगी मैं। और बहुत ही अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट कर रही हूँ, बहुत ही ब्यूटीफुल प्रोजेक्ट, अच्छी स्टोरी है तो देखने में मज़ा आएगा, बहुत सारा एंटरटेनमेंट है, बहुत सारा प्यार है उसके अंदर। तो मैं चाहूँगी कि दर्शक जो मेरे हैं वो मुझे उतना ही प्यार दें, आज तक जितना प्यार दिए उसे डबल मुझे प्यार दें।
अच्छा, फिल्म इंडस्ट्री के अलावा सोशल साइट पर भी जो भी हम ऐप या कोई भी साइट खोलते हैं वहाँ पर आप दिखाई देते हो, तो मतलब इतने वीडियो आपके वायरल होते हैं, जब टिकटॉक चलते थे वो सब, तब भी आप हिट थे, बीस-बीस मिलियन, चालीस-चालीस मिलियन एक एक वीडियो पर व्यूज आते थे।
हाँ, मिलियंस में थे।
तो मतलब अभी वो सब बंद होने के बाद आप इंस्टाग्राम पर भी एकदम वायरल हो, फैन फॉलोवर काफ़ी है, क्या कहना चाहते हो इन सब चीज़ों का? मतलब ये चीज़ें जो होती है सीखने के लिए अच्छी है या मतलब अपने आप को आगे बढ़ाने के लिए अच्छी है, क्या कहना चाहते हो इन सब चीज़ों के लिए? क्योंकि बहुत ऐसे लोग हैं, तो क्वेश्चन आए थे हमारे पास कि फिल्म में भी आपने काम किया, उसमें भी किया, फिर ये सब साइट है, तो मतलब क्या कहना चाहते हो वो सब चीज़ों के लिए?
हम्म। देखो, आर्टिस्ट कभी मरता नहीं है। आर्टिस्ट थिएटर भी करता है, आर्टिस्ट टिकटॉक भी करता है और आर्टिस्ट बड़ी पिक्चर भी करता है। तो आपको हमारे अंदर जो ये टैलेंट है ना, ये छुप नहीं सकता। हमें जो भी प्लेटफॉर्म मिलता है, चाहे वो टिकटॉक था, चाहे वो रील है, चाहे वो इंस्टाग्राम है और टकाटक है, इस टाइप के जो भी ऐप्स हैं, हमारा टैलेंट हर जगह दिखेगा। हमें हमें चाहिए जनता का प्यार, उसके लिए हम आर्टिस्ट बने हैं। तो मुझे अगर मिलेगा तो मैं तो रील भी बनाऊंगी और टकाटक भी बनाऊंगी और लोगों का प्यार मिलता रहेगा तो मिलियंस भी आते रहेंगे, जैसे अपना टिकटॉक पर थे।
आ रहे हैं।
<laughs> टिकटॉक पे काफ़ी थे, तो जनता प्यार करती रहेगी, मैं उनके लिए वीडियो बनाती रहूँगी।
अच्छा, न्यूज़ हंड्रेड में आकर आपको कैसा लग रहा है, किस तरह का फील कर रहे हो आप?
मुझे बहुत अच्छा लगा एंड बहुत ही अच्छा लगा जब कोई मेरे बारे में इतना पूछता है, मेरी लाइफ स्टोरी के बारे में, तो एक आर्टिस्ट के नाते मुझे बहुत अच्छा लगता है। एंड thank you और न्यूज़ हंड्रेड कि जिन्होंने मुझे इधर बुलाया, मेरा इंटरव्यू लिया, and thank you so much.
अच्छा, न्यूज़ हंड्रेड के लिए आप कुछ कहना चाहते हैं अपने फैंस को न्यूज़ हंड्रेड के माध्यम से?
मैं यही कहना चाहती हूँ कि ये बहुत अच्छा newschannel है, आप लोग देखते रहिए। यहाँ पे सब आर्टिस्ट जितने भी हैं उनकी लाइफ स्टोरी के बारे में आपको जितना जानना है तो आप जान सकते हैं न्यूज़ हंड्रेड के माध्यम से।
Thank you so much.
Thank you.